Congress की Bharat Jodo Yatra इस समय Karnataka में है और Karnataka में इस यात्रा की रणनीति बनाने का जिम्मा राज्य Congress अध्यक्ष Dk Shivakumar का है। शिवकुमार लंबे समय से बीजेपी की आंखों की किरकिरी बने हुए हैं। ऐसे में अब उन्हें केंद्रीय एजेंसियों ने भी अपने टारगेट पर ले लिया है। शिवकुमार को समन मिला है तो किसने भेजा है ये समन और कब है उनकी पेशी, देखिए रिपोर्ट। Congress की Bharat Jodo Yatra Karnataka पहुंची, वैसे ही ED की एंट्री भी राज्य में हो गई। Karnataka Congress के अध्यक्ष Dk Shivakumar को ED का नोटिस एक बार फिर मिल चुका है। Congress नेता इसे लेकर लगातार दावा करते रहे हैं कि वो ED के सामने पेश होने के लिए तैयार हैं, लेकिन समन का समय और मुझे जो प्रताड़ित किया गया है वो मेरे संवैधानिक और राजनीतिक कर्तव्यों के निर्वहन में आड़े आ रहा है। मुझे थोड़ा वक्त चाहिए क्योंकि इस समय Karnataka में Bharat Jodo Yatra चल रही है। यात्रा Karnataka से निकल जाए उसके बाद वो ED के सामने पेश होने को तैयार हैं, लेकिन ED ने Dk Shivakumar की मांग को खारिज कर दिया है और उन्हें 7 अक्टूबर को पेश होने के लिए एक और समन भेज दिया है। ED के समन के बाद Congress नेताओं के इशारे पर फिर से केंद्रीय जांच एजेंसी आ गई है। Congress नेता rahul gandhi तो लगातार दावा करते रहे हैं कि जैसे ही बीजेपी परेशान होती है वैसे ही वो ED को आगे कर देती है। Congress नेताओं का दावा है कि ED सिर्फ गैर बीजेपी शासित राज्यों में एक्टिव दिखाई देती है। अगर वो बीजेपी शासित राज्य में विपक्ष के खिलाफ ED एक्टिव है तो ये तय माने कि राज्य में बीजेपी की हालत खराब है। Karnataka में 6 महीने बाद ही विधानसभा चुनाव होने हैं और ED की सक्रियता से साफ हो गया है कि राज्य में बीजेपी सरकार की हालत खराब है। चुनावों के बाद राज्य में Congress की सरकार आने वाली है, इसलिए ED की एंट्री हो गई है। वैसे Karnataka में ED की एंट्री तो हो चुकी है, अब देखना है कि Dk Shivakumar ED के समन को अनदेखा करते हैं या फिर Bharat Jodo Yatra को छोड़कर ED कार्यालय में हाजिरी लगाते हैं। dblive ki report.
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए YouTube पर टाइप करें db live, subscribe button को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहां हैं खबरें लगातार।